एक और जैसे Baba की बात है, साहब बीबी और गुलाम वाली बात है ना, साहब बीबी और गुलाम। हम क्या करते हैं अभी, हम क्या हो गए हैं, किसी को साहब बना लेते हैं, किसी और को अपना साहब बना, किसी को अपना बीवी बना लेते हैं, है ना। ये मेरा मालिक है ना, ये मेरा जैसा, मैं इसको, ये भाई ये बहन, ये मेरे लिए बेस्ट है, ठीक है, बहुत अच्छे हैं, तो हम गुलाम बन जाते हैं ना। तो हम क्या होता है, हम लोग जब एक बाप को साहब बनाएं, अभी तो हम गुलाम के भी गुलाम बन गए ना। आत्मा राजा है और ये क्या है, पांच कर्मेंद्रियां हैं हमारी, एक तो तीन सूक्ष्म शक्तियां हैं, मन बुद्धि संस्कार, और उसके नीचे स्थूल कर्मेंद्रियां हैं, है ना। अभी तो जीभ जो कहते हैं वो खाने में, खाने के लिए उसको गुलाम है, आंख जो कहती है वो देखने के गुलाम है, सुनने के लिए कोई बात हो गई उसको सुनने के लिए गुलाम हो गए, गुलाम के भी गुलाम हो गए ना। मन बुद्धि संस्कार तो हमारे गुलाम है, अभी उसके भी गुलाम हैं ये पांचों कर, पांचों कर्मेंद्रियां, तो उसके भी गुलाम हो गए। बाप कह, बाप कहता है सच्चे साहब को क्या बनाओ, एक सच्चा साहब है ना, तुम तो पहले अपने अकाल तख्त नशीन पे, अकाल तख्त बन जाओ, अकाल तख्त पे बैठ जाओ, ठीक है, अकाल तख्त पे बैठ जाओ और Shiv Baba के दिल तख्त पे आके बैठ जाओ। और Shiv Baba के दिल तख्त पे आके बैठ गए तो क्या होगा, फिर क्या होगा, मन बुद्धि संस्कार तुम्हारा ऑटोमेटिकली तुम्हारा, तुम्हारे गुलाम बन जाएंगे, नहीं बनेंगे? अकेले होंगे तो मन बुद्धि संस्कार तुम्हारे गुलाम नहीं बनेंगे, नहीं बनेंगे। तब तो मनुष्य का मतलब ही मन राजा है ना, मन राजा है ना, मनुष्यों का मना मन राजा है, आत्मा उसके वश में है, कर्मेंद्रियां सारी उसके वश में है। अभी जब मैं Baba के साथ अपने अकाल तख्त पे यहाँ बैठ गया, अकाल तख्त पे बैठा और Baba के दिल तख्त पे चढ़ गया, क्योंकि जो अकाल तख्त नशीन है वही एक अब दिल तख्त नशीन है, तो ऑटोमेटिक सारी कर्मेंद्रियां मेरे मन बुद्धि संस्कार मेरे कंट्रोल में आ गए, है ना। और जब मन बुद्धि संस्कार कंट्रोल में आ गए, कहते हैं ना तीन चीज़ ब्राह्मणों को भटकाती है, कौन कौन सी? भटकती बुद्धि, चंचल मन और पुराने संस्कार, विकारी संस्कार, ये इंसान को तंग करते हैं, Baba से योग, योग लगाने नहीं देते हैं, है ना। तो बुद्धि को कौन सा स्थान दे दिया अभी हमने? बुद्धि को, बुद्धि को बाप के साथ बिठा दो, बुद्धि हो गया ना हमारा, तो बाप के साथ परम धाम में लगा दिया, सूक्ष्म वतन में लगा दिया। और फिर मन को क्या करो, मन को लक्ष्य दे दिया मैंने, क्या करना है तुम्हें, क्या सोचना है, मुरली, उसको लक्ष्य दे दिया कि तुम मुरली, तुम्हें मुरली के बारे सोचना है, मुरली के बाहर जाना नहीं, क्योंकि मुरली सुनोगे तो मुरलीधर बनोगे, मुरली को धारण करोगे तो सुनने नहीं, सुनने वाले तो गोप गोपियां होते हैं ना, धारण करने वाला कौन होता है? मुरलीधर होता है ना। तो मुरली सुनेंगे, मुरली धारण, मुरली क्या करेंगे, धारण करें तो मुरलीधर बन जाएंगे, है ना। और संस्कार क्या बनाने हैं, संस्कार क्या बनाने, संस्कार क्या बनाने, यस, जो बाप के संस्कार सो मेरे संस्कार है ना। तो ये प्रैक्टिकली कर लेते हैं। तो ये सारे सारी कर्मेंद्रियां, पांच, तीन कर्मेंद्रियां, ये सूक्ष्म और स्थूल पांचों कर्मेंद्रियां और शरीर कैसा भी है, भले खटारा गाड़ी है, खटारा गाड़ी समझते हो ना, पहिए पंचर हैं, घुटने खराब हैं, एक्सल टूटा हुआ है ना, कमर भी ठीक से चलती नहीं है ना, नहीं इंजन भी खराब है, यहाँ भी खराब है, है ना, नहीं ये बटन भी खराब है, हेडलाइट भी खराब हो रखी है, किसको मोतिया आ गया, किसको कुछ हो गया, दिखाई देने चश्मा लगा हुआ, कुछ कुछ प्रॉब्लम है ना, सभी को प्रॉब्लम थोड़ी थोड़ी तो है ही नहीं। भले खटारा गाड़ी है फिर भी क्या होगा, हुँ? ये भी साथ देगा, तंग नहीं करेगा, स्थिर हो जाएगा। दवाइयों की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। अभी दवाइयाँ हमको आवश्यकता है, थायराइड की दवाई खाओ, ब्लड प्रेशर की दवाई खाओ, डायबिटीज़ की दवाई, क्योंकि हमारी बेहद की वैराग्य वृत्ति नहीं आई है, कहीं ना कहीं कहीं ना कहीं फंसा हुआ है कुछ ना कुछ प्रॉब्लम। बेहद की वैराग्य वृत्ति आ गई तो सचमुच इतनी करंट आ जाएगी। अभी हमारे क्या होता है, पाँच परसेंट ही मन कॉन्शियस मन है, पाँच सात परसेंट मन ही मन ही कॉन्शियस मन है, पाँच से आठ परसेंट मन ही कॉन्शियस मन, बाकी तो सब कॉन्शियस अनकॉन्शियस ही है। तो जितना Shiv Baba को याद करते हो, पाँच से पाँच परसेंट ही एनर्जी बॉडी में आती है, कितना मर्जी याद कर लो। बाली का था ना, आधा आधा गुण, आधा बल सामने वाले के पास जाता था, यहाँ तो 95% बल जो कहाँ चला जाता है, खड्डे में जाता है, मतलब बेकार जाता है, क्योंकि मन बाकी तो हमारे कंट्रोल सब कॉन्शियस अनकॉन्शियस पे हमारा पुरुषार्थ ही नहीं है खत्म करने का, विक्रम विनाश करने का। मोमबत्ती जला के कैसे कैसे विक्रम विक्रम विनाश होंगे, है ना। हमें तो ज्वालामुखी योग चाहिए ना, तो वो बेहद की वैराग्य वृत्ति क्या आएगा नहीं, है ना। तो ऐसी पावरफुल स्थिति होगी तो हमारा तब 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 जब सौ परसेंट जब एनर्जी आएगी ना, जब टोटल बेहद की वैराग्य वृत्ति, अनासक्त वृत्ति, उपराम वृत्ति आ जाएगी, ये सब दुनिया जाने वाली, जैसे आज की मुरली सब कुछ जाने वाला है, विनाश होना ही होना है, जो दिखता आंखों से जाने वाला है। तो ये सब टोटल सचमुच अंदर से वैराग आ जाए तो क्या हो जाएगा, ऑटोमेटिक हम तैयार हो जाएंगे, है ना। फिर हंड्रेड परसेंट एनर्जी आएगी, सारा सारा शरीर पूरी एनर्जी, थायराइड काम नहीं करे, थायराइड काम करना शुरू कर देगी, बैरोरिसेप्टर काम नहीं करे, बीपी बढ़ रहा है बीच बीच में, अपने आप मर्जी से बढ़े जा रहा है बिना टिकट के ही ना, फिर बीपी बढ़ेगा नहीं, एकदम ठंडा हो जाएगा। शुगर यहाँ पेनक्रियाज इंसुलिन निकाल नहीं रहा, निकाल रहा है तो इफेक्टिव नहीं है, बेकार है, है ना, फिर ठीक निकलनी शुरू हो जाएगी। टांग खराब है, घुटने खराब है, काम करना शुरू कर देंगे, बोलेंगे नहीं, चुपचाप चुप होकर बैठ जाएंगे, तंग नहीं करेंगे, गोली का गोली लाओ, गोली गोली तो है ही नहीं, इतना एंडोर्फिन निकल जाएगा, इतना एंडोर्फिन निकल जाएगा, आपको दर्द होगा ही नहीं। शरीर यहाँ होगा, उड़ते रहेंगे मन बुद्धि से ऊपर, ठीक है, तो वो समय आ जाएगा।